बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पश्चिम हिस्से में हवा का दबाव कम होने की वजह से आए चक्रवात फेंजल के कारण तमिलनाडु और पुडुचेरी में भारी बारिश हो रही है। चक्रवात फेंजल का असर अब पुडुचेरी और तमिलनाडु के अलावा दूसरे राज्यों में भी देखने को मिल रहा है। इसका असर कर्नाटक पर भी पड़ा है और मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक राज्य के विभिन्न जिलों में भारी बारिश की आशंका जताई है। कर्नाटक के कुछ जिलों में बारिश का येलो अलर्ट भी घोषित किया गया है। उधर आंध्र प्रदेश में भी चक्रवात फेंजल का असर देखने को मिल रहा है। विशाखापट्टनम के समुद्र तट पर ऊँची लहरें उठ रही हैं और तेज हवाएँ चल रही हैं। मौसम विभाग ने दक्षिण आंध्र प्रदेश और केरल में मूसलाधार बारिश की आशंका जताई है। आईएमडी की ओर से रेड अलर्ट जारी होने के बाद केरल के वायनाड में सभी शैक्षणिक संस्थान आज बंद रहे। वहीं केरल के लिए जारी रेड अलर्ट के मद्देनजर राज्य के राजस्व मंत्री के राजन ने स्थिति की समीक्षा बैठक भी ली। इस चक्रवात का असर छत्तीसगढ़ के मौसम पर भी देखने को मिल रहा है। बीते दो दिनों से राजधानी रायपुर के अलावा अन्य कई क्षेत्रों में हल्की बारिश के साथ बदली छाई हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले तीन दिनों तक राज्य के मौसम में विशेष बदलाव के आसार नहीं हैं।